Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. Students, आज के इस session में हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं ये जल्दी से देख लेते हैं और session को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको क्लास इलेवन ट्वेल्थ में तो मतलब इलेवन तो आप पढ़ ही चुके हैं, ट्वेल्थ में भी ये काम आने वाला है, आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके अलावा लॉन्ग टर्म के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं ऐसा कौन सा टॉपिक है जो लॉन्ग टर्म के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज का हमारा टॉपिक वैसे तो class 12th political science का ही है, चैप्टर नंबर 2 है contemporary centres of power और टॉपिक है Association of South East Asian Nations ASEAN. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं ASEAN. इससे पहले के टॉपिक हमने क्या डिस्कस किए, तो contemporary centres of powers का पावर का इंट्रोडक्शन देखा, उसके बाद हमने यूरोपियन यूनियन को डिस्कस किया, देखा कि किस तरीके से यूरोपियन यूनियन आगे बढ़ता जा रहा है एक नेशन स्टेट की तरह, और कैसे वर्ल्ड ट्रेड हो, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे मिलिट्री और डिफेंस हो, यूरोपियन यूनियन बहुत अच्छी तरीके से इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है और इन्फ्लुएंस कर रहा है। अमेरिका की डोमिनेंसी को भी कहीं ना कहीं तक कम करने की कोशिश की गई है। कैसे? तो European Union day by day क्या हो रहा है, डेवलप होता जा रहा है, नेशन स्टेट है, नेशन फ्लैग है, हर एक चीज़ है, इनका नेशनल फ्लैग है। बट आज के session में हम EU नहीं ASEAN को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कहाँ से शुरू होती है ASEAN की कहानी और कहाँ जाकर ख़त्म होती है, या ASEAN की कहानी ख़त्म हुई भी है या नहीं, अभी भी ASEAN किस तरीके से वर्क कर रहा है। ठीक, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे ही हमें कोई भी organization को पढ़ना है तो हमें एक मैप को सामने रखना है और मैप पर जाकर ये देख लेना है कि हम किस रीजन के बारे में बात कर रहे हैं या डिस्कस कर रहे हैं। जैसे यूरोपियन यूनियन के टाइम पे हमने यूरोप से रिलेटेड सारी मैप देखे और समझा हर एक चीज़। तो आज के इस session में सबसे पहले तो हमें देखना है कि ASEAN में जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन की हम बात कर रहे हैं, साउथ ईस्ट रीजन की बात कर रहे हैं, वो कहाँ पर आता है। तो इस तरीके से अगर पूरा वर्ल्ड मैप देखें तो हम साउथ ईस्ट में देखते हैं, तो ये पूरे एरिया अगर हम देखें तो ये साउथ ईस्ट में है। और कुछ अगर यहाँ की कंट्रीज़ की बात करें तो कौन से कौन से, जैसे कि फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, सिंगापुर है और मलेशिया है, ये सारी कंट्रीज़ कहाँ पर हैं, साउथ ईस्ट एशिया रीजन में है। इंडिया के पर्सपेक्टिव से क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम इंडिया की बात करें तो ये रहा हमारा इंडिया। अगर मैप को थोड़ा सा और अपन यहाँ से क्लोज करें तो, तो ये इंडिया और ये साउथ ईस्ट रीजन, ये किस तरीके से कांटेक्ट में है और कैसे रिलेशंस है इंडिया के साथ, कैसे इंडिया इनके साथ अपने ट्रेड को बढ़ा रहा है, इन्फ्लुएंस हो रहा है, ये सारी चीज़ें हमको डिस्कस करना है। इस वजह से ये जो टॉपिक है ASEAN, ये हमारे चैप्टर का पार्ट है। ठीक, तो अब आज हम डिस्कस करेंगे हमारे वर्ल्ड मैप पर इस रीजन को, ठीक, जो हम ASEAN, जो यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है ASEAN का, Association of South East Asian Nations, ये इतना रीजन है, इसकी हम बात करने वाले हैं। अब अगर मैं बात करूँ, यहाँ से स्टार्टिंग करूँ तो वर्ल्ड वॉर के पहले और वर्ल्ड वॉर के बाद में, कौन से world war, second world war के पहले और बाद में ये जो एशिया, साउथ ईस्ट एशिया का रीजन था, इसने बहुत ज़्यादा सफ़र किया। और सफ़र किस चीज़ से रिलेटेड किया, तो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेज यहाँ पर बहुत ज़्यादा हुए। मतलब जैसे कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट नहीं हुआ था उससे पहले, उसके बाद वर्ल्ड लेवल पर इतने ज़्यादा कंडीशन ऐसी थी कि उनके जो भी कॉन्सिक्वेंसेज निकल कर आते थे वो साउथ ईस्ट एशिया रीजन पर सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते थे। इकोनॉमिकली, मतलब कि क्या बात करें हम, फाइनेंस से रिलेटेड, रिसोर्सेज से रिलेटेड, और पॉलिटिकली अगर हम देखें तो पूरी गवर्नेंस, हर एक चीज़ यहाँ पर इन्फ्लुएंस होती थी, ठीक। और यहाँ अगर इसी एरिया की हम बात करें तो यूरोपियन हो चाहे जापानीज हो, इनका हमेशा कॉलोनियलिज्म रहा है, कॉलोनीज रही हैं यहाँ पर, इन्होंने रूल किया है, रेगुलेशन किया है और इन्होंने सबसे ज़्यादा इम्पेक्ट किया है, ठीक। क्लियर हुआ। Before and during the Second World War, this region of Asia suffered the economic and political consequences of repeated colonialism, both European and Japanese. मतलब कि एक चीज़ यहाँ से क्लियर हुई कि साउथ ईस्ट एशियन नेशंस पर यूरोप और जापान की कॉलोनी रही है। यहाँ आके जिस तरीके से इंडिया में ब्रिटिशर्स आए थे उसी तरीके से ये यूरोप और जापान से ये लोग यहाँ जाते हैं साउथ ईस्ट एशिया में और एक तरीके से ये अपनी कॉलोनी स्टेप इस्टेब्लिश कर लेते हैं, ठीक। तो कहानी अभी हम सिर्फ साउथ एशिया की कर रहे हैं, अभी ASEAN नहीं आया है, अभी ASEAN पढ़ेंगे कि ASEAN को इस्टेब्लिश क्यों किया गया, ठीक। जैसे ही वॉर खत्म होता है, ठीक है, वॉर के एंडिंग में ये सामना करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स का। कौन? एशिया। कौन सी कौन सी प्रॉब्लम्स का सामना करते हैं? तो जैसे कि नेशन बिल्डिंग, राष्ट्र को बनाना, रिवेजेस ऑफ पॉवर्टी, गरीबी का सामना करते हैं, इकोनॉमिकली बैकवर्ड रहते हैं, और इसी के साथ साथ इनके ऊपर एक प्रेशर रहता है, और वो प्रेशर क्या रहता है? To align with one great power और another during the cold war. मतलब कि कोल्ड वॉर चल रहा था, ठीक, अब ये दो सुपर पावर थी, तो एशिया के जितनी भी कंट्रीज थी, साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें तो इन पे सबसे ज़्यादा प्रेशर आता था कि आप एक ना एक कंट्री के साथ जुड़ जाइए और कोल्ड वॉर के टाइम पर हमारा साथ दीजिए, तो ये भी प्रेशर था। तो कौन से कौन से प्रेशर थे एशिया में या कौन सी कौन सी प्रॉब्लम्स थी? तो poverty, economic backwardness, pressure to align with one great power और नेशन बिल्डिंग, ये चार कहीं ना कहीं तक प्रॉब्लम्स के साथ सफ़र कर रहा था एशिया। और यहाँ से This was a recipe for conflict which the countries of South East Asia could ill afford. और इस तरीके से ये कन्फ्लिक्ट्स थे और इन सारी चीज़ों को साउथ ईस्ट एशिया अफोर्ड नहीं कर पा रहा था, इनका सामना नहीं कर पा रहा था। ठीक, अब जब सामना नहीं कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं तक क्या कोशिश की जाती है कि कुछ कॉन्फ्रेंसेस की जाएं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन सेटअप किए जाएं या कुछ ऐसी मीटिंग्स की जाएं जिसमें हम ये देखेंगे कि कैसे इन प्रॉब्लम से बाहर आना है। तो एशिया ने कोशिश की, क्या कोशिश की? तो efforts and Asian and third world unity, जैसे कि बांडुंग कॉन्फ्रेंस की गई, ठीक है, नॉन अलाइंड मूवमेंट आया, ये सब चीजें लेकर आए ताकि कॉपरेशन और इंटरेक्शन हो सके। बट यहाँ पर देखा गया कि चाहे बांडुंग कॉन्फ्रेंस हो, नॉन अलाइंड मूवमेंट लेकर आए, बट इन सब ने इतना ज़्यादा इफेक्टिव रोल प्ले नहीं कर पाए और वही प्रॉब्लम से ई-, अ, मतलब कि साउथ ईस्ट एशिया सफ़र करता रहा। तो फिर अब ये डिसाइड किया कि एक काम करते हैं, कुछ ऐसा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करते हैं जिसमें हम कुछ रूल्स रेगुलेशंस बनाएंगे, इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली हर एक टर्म्स कंडीशंस लेकर आएंगे, प्रोविजंस बनाएंगे और फिर इंटरेक्टिव होके इंटीग्रिटी के साथ यहाँ पर वर्क करेंगे। और फिर क्या बनाया गया, तो यही सारी चीज़ों को सोचते हुए ये फॉर्मेशन किया गया ASEAN का, that is Association of South East Asian Nations. ये साउथ ईस्ट एशियन का अल्टरनेटिव था एक तरीके से, और इन्होंने यहाँ से स्टार्ट किया डेवलपमेंट करना और कोऑपरेट करना। अब ये देखेंगे कि ASEAN ने रोल अच्छा प्ले कर पाया या नहीं। तो सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि ASEAN एस्टेब्लिश कब हुआ। ASEAN एस्टेब्लिश हुआ 1967 में। 1967 में इसके 5 फाउंडिंग मेंबर्स कहे जाते हैं या 5 फाउंडिंग फादर्स ASEAN के। इसमें कौन-कौन थे? तो इसमें था Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. ठीक, कौन सा कौन सा मैप पर हम डिस्कस करते हैं तो क्या देखा हमने? सबसे पहले इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा तो थाईलैंड, क्या क्या हुआ? इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, थाईलैंड और सिंगापुर। ठीक हो गई ये 5 कंट्रीज। तो ये 5 फाउंडिंग मेंबर्स होते हैं ASEAN के, इसको याद रख लेना अच्छे से। आप चाहें तो एक बार यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए कौन सा कौन सा हमने देखा। तो इंडोनेशिया, इनको याद रखना है हमको अच्छे से, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, ठीक है, और सिंगापुर, थाईलैंड। इसको याद करने की एक ट्रिक भी है, अगर आप लोग चाहो तो इस ट्रिक से याद कर लो, I M P S T. I M P S T मतलब Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. I से इंडिया मत लगा देना, ठीक है। तो ये 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे। ये सी यू ई टी में भी अगर आप एग्जाम देंगे तो वो भी पू-, उसमें भी पूछा जाएगा। और इसी के साथ साथ जो आपका एग्जाम रहेगा class 12 का, उसमें भी ये सबसे ज़्यादा फोकस्ड क्वेश्चन है कि ASEAN के फाउंडिंग मेंबर्स बताइए, कोई दो फाउंडिंग मेंबर्स बताइए, या ASEAN के कोई भी जैसे 10 मेंबर्स हैं अब जाकर टोटल, तो उसमें से कोई दो मेंबर्स बता दीजिए। इस तरीके से हमसे पूछा जाएगा। ठीक, अब ये जो पांच कंट्रीज थी इन्होंने डिसाइड किया, ये बाकी की अभी इनमें इंक्लूड हो चुकी हैं, बट जो पहले फाइव कंट्रीज थी इनने डिसाइड किया, इन्होंने सेटअप किया और इसी के साथ ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ। तो एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए इन्होंने एक कॉन्फ्रेंस की थी जो हमको याद रखनी है, जिसे हम कहते हैं बैंकॉक डिक्लेरेशन। मतलब ये कॉन्फ्रेंस में एक बैंकॉक डिक्लेरेशन कहते हैं, इसलिए पूछा जाएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन से कॉन्फ्रेंस से या डिक्लेरेशन से ASEAN को एस्टेब्लिश किया गया। तो जैसे Bangkok declaration, Bandung conference, non alignment movement, ऐसे चार ऑप्शन आपको दे देंगे, उसमें से एक आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो याद रखना, बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन करके ASEAN को एस्टेब्लिश किया गया 1967 में और फाइव कंट्रीज ने एस्टेब्लिश किया। ये फाइव कंट्रीज कौन सी कौन सी? तो Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. Clear हुआ? अब हम पढ़ते हैं इसका ऑब्जेक्टिव क्या था। हर एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव हमें ज़रूर पता होना चाहिए। तो जो ASEAN था उसका प्राइमरली, मतलब स्टार्टिंग में तो ऑब्जेक्टिव था इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सेलरेट करना, मतलब कि जो इकोनॉमी है, जो उसकी ग्रोथ हो रही है उसको बहुत अच्छा कर सके, और कैसे करेंगे? And through social progress and cultural development. ठीक, क्या करेंगे? Economy growth, economic growth accelerate करेंगे, सोशल प्रोग्रेस और कल्चरल डेवलपमेंट। अब आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ASEAN का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या था, क्या लिखेंगे आप? Accelerate economic growth, social progress, cultural development. ठीक, ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं अच्छे से। आगे बढ़ते हैं। देखो, कहानी की तरह हम वो चीज़ों को पढ़ सकते हैं जिसमें हमें एनालाइज नहीं करना हो, बट यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट हर एक चीज़ पढ़नी है और जब भी एनालाइज करने को आए तो हमें ये पॉइंट्स को यूज़ करना है। ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट पढ़ोगे, कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ोगे, हर एक चीज़ अच्छे से याद रहेगी, क्योंकि class 12th में जो political science का जो एक तरीके से आपका जब पेपर होता है, उसके अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखते हैं जिस तरीके से पूछे गए हैं, तो यही सारी चीज़ों को रिलेट करके पूछे गए हैं और मैं भी उन्हीं सभी टॉपिक्स पर फोकस कर रही हूँ मेनली जो आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके अलावा अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो class 12th से नहीं है बट ASEAN उनके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो भी यही सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक, अब सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव की बात करें, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव हमने देख लिया। सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव ASEAN का था कि रीजनल पीस और स्टेबिलिटी को प्रमोट करना। मतलब हमारे आसपास की जितनी भी कंट्रीज हैं, मतलब जितनी कंट्रीज ASEAN में आ रही हैं, ये पूरा रीजन है, इधर पे शांति बनी रहे, मतलब एक तरीके से वॉर या कंफ्लिक्ट नहीं हो, ठीक। उसी के साथ साथ स्टेबिलिटी मेंटेन हो और इन सारी चीज़ों को मेंटेन करने के लिए जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाता है गवर्न करने के लिए किसी स्टेट को, ठीक उसी तरीके से इन्होंने भी कुछ प्रिंसिपल्स को फॉलो किया, कुछ लॉ और कुछ प्रिंसिपल्स को फॉलो किया। और ये इन्होंने कहाँ से एक्वायर किए, तो ये इन्होंने खुद से नहीं बनाए थे। तो जो United Nations charter, UN charter में जो लॉ और प्रिंसिपल्स दिए हुए हैं उनको फॉलो किया ASEAN ने पीस इस्टेब्लिश करने के लिए और स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए, ठीक। अब आगे चलकर 1967 में तो इस्टेब्लिश हो गया। अब आगे जाते जाते कुछ और कंट्रीज इसमें ऐड होती गई और वो कंट्रीज कौन सी कौन सी थी, तो Brunei, Brunei Darussalam, Vietnam, Lao, Myanmar, Burma and Cambodia. ये ज्वाइन करते हैं किसे, ASEAN को। और अब ये हो गए टोटल 10। तो कौन से कौन से हो गए, क्या क्या पढ़े हमने अभी यहाँ पर हम नोट डाउन कर लेते हैं और क्या करते हैं और फिर इसको अच्छे से याद कर लेते हैं। तो पहला हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा इंडोनेशिया, ठीक, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड, ठीक, ये 5 हो गए। बाद में 5 और ऐड हुए। अब ये 5 कौन से कौन से हुए, देखो ये इंपॉर्टेंट है इसलिए हम बार बार इनको पढ़ रहे हैं, ये पूछे जाएँगे आपसे, ठीक है। तो इसमें हमने देखा सबसे पहले कौन सा, ब्रुनेई, वियतनाम, ठीक है, और लाओ पीडीआर, म्यांमार और कंबोडिया, ठीक। तो ये सारी कंट्रीज किसकी पार्ट हैं, किसके, कौन मेंबर कंट्रीज हैं, कौन की, ASEAN की। तो ASEAN की मेंबर कंट्रीज टोटल 10 है, पहले 5 थी, अब ये 5 और ऐड हो गई, ठीक। इनको याद कर लो अच्छे से। और अब हम बढ़ते हैं आगे। अब इसको थोड़ा सा हम कंपेयर करके देखते हैं। हमने ASEAN को तो देख लिया कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव क्या है, मेंबर कंट्रीज कौन सी हैं, कब इस्टेब्लिश हुआ, क्यों इस्टेब्लिश हुआ, क्या फेस कर रही थी साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज। अब अगर हम EU से कंपेयर करके देखते हैं, यूरोपियन यूनियन से, तो हम देखते हैं कि अनलाइक दी EU यहाँ पर कुछ थोड़े बहुत और जो डिज़ायर हैं ASEAN में सुप्रा नेशनल स्ट्रक्चर और इंस्टीट्यूशंस के, कुछ इस तरीके से तो नहीं है, बट स्टिल थोड़ा सा हम इससे कंपेयर कर सकते हैं। ASEAN countries ने अभी एक चीज़ सेलिब्रेट की थी और वो क्या सेलिब्रेट किया था, तो ASEAN वे सेलिब्रेट किया गया।
क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ASEAN वे क्या है, ये हमसे पूछा जाएगा, या ASEAN फॉर्म, फॉरम क्या है। तो ASEAN वे में हमें देख, लिखना है it is a form of interaction that is informal, non confrontationist and cooperative. मतलब कि ASEAN वे सेलिब्रेट किया गया था, ऐसा नहीं था कि कन्फ्रंट करना था, एक दूसरे का सामना करना था या फॉर्मल वे में, एक तरीके से यूनिटी बनाए रखने के लिए ASEAN वे, अ, सेलिब्रेट किया गया, जो कि एक फॉर्मल था और कोऑपरेटिव भी था, ठीक। और यहाँ से ASEAN किस चीज़ को रिस्पेक्ट करने की बात करता है, मतलब अगर हम फंक्शंस की बात करें कि ASEAN के फंक्शंस क्या हैं, तो उसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एक तरीके से क्रिट-, क्रिटिकल फंक्शन जो है वो है रिस्पेक्ट फॉर नेशनल सोवरेनिटी। मतलब जितनी भी कंट्रीज हैं ASEAN में, उसमें ज-, उनकी नेशनल सोवरेनिटी को रिस्पेक्ट किया जाएगा, इंटरफियरेंस इस तरीके से नहीं किया जाएगा किसी की भी टेरिटरी में, ठीक। तो सबके अपने अपने टेरिटोरियल एरिया है। और with some of the fastest growing economies in the world, ASEAN ने क्या किया है, एक तरीके से अपने ऑब्जेक्टिव्स को और ऊपर लेकर आया है ASEAN. अभी ASEAN सिर्फ इकोनॉमिक और सोशल स्फेयर्स में ही नहीं है, पॉलिटिकली इंटीग्रिटी मेंटेन करने के लिए, टेक्नि-, टेक्निकली या टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर एक चीज़ में ASEAN ने कोशिश की है कि हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज तक आ सकें। अब 2003 की अगर हम बात करें तो 2003 में ASEAN ना थोड़ा सा EU को फॉलो करने की कोशिश करता है। कोशिश क्या करता है, स्टार्ट करता है। और ये एग्जाम्पल हम क्यों दे रहे हैं, क्योंकि ASEAN कम्युनिटी स्टैब्लिश की जाती है। जैसे कि हम देखते हैं कि EU में इकोनॉमिक कम्युनिटी स्टैब्लिश की गई, उसके बाद काउंसिल और फिर EU बन गया। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी ASEAN कम्युनिटी स्टैब्लिश की गई। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ASEAN कम्युनिटी के थ्री पिलर्स कौन से कौन से हैं, तो ASEAN कम्युनिटी में थ्री पिलर्स थे जिस पे फोकस किया जाएगा, और वो थे ASEAN security community, economic community और सोशियो कल्चरल कम्युनिटी। कौन सी कौन सी? तो सबसे पहले हमने देखा इकोनॉमिक कम्युनिटी, और कौन सी देखी हमने, सिक्योरिटी कम्युनिटी, और एक हमने देखा सोशियो कल्चरल कम्युनिटी, ठीक। तो ये थ्री पिल-, थ्री पिलर्स हैं ASEAN कम्युनिटी की। ASEAN ने 2003 में स्टैब्लिश किया और EU को कहीं ना कहीं तक EU के पाथ पर जाने की कोशिश की, ठीक। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, पूछा जाए ASEAN और EU को कंपेयर करके बताइए, तो ये सब पॉइंट हम यूज कर सकते हैं। अब ASEAN सिक्योरिटी कम्युनिटी की अगर हम बात करें तो ये बेस्ड थी on the conviction that outstanding territorial disputes should not escalate into armed confrontation. Security community में ये कहा गया कि एक तरीके से जो बाहर हमारे टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हैं उनको हम आर्म्ड कॉन्फ्रंटेशन में नहीं स्थापित करेंगे, मतलब कि ऐसा नहीं करेंगे कि दो देशों के बीच में अगर कोई भी डिस्प्यूट्स हैं तो आर्मी खड़ी कर दी जाए। इस बेसिस पर ASEAN सिक्योरिटी कम्युनिटी स्टैब्लिश किया गया।
2003 से ASEAN के कुछ और एग्रीमेंट्स हुए in place by which member states promise to uphold, मतलब कि यहाँ पर इन्होंने जो भी एग्रीमेंट्स अब लेकर आए उसमें इन्होंने ये कहा, प्रॉमिस किया कि हम पीस अपहोल्ड करेंगे, न्यूट्रलिटी रहेगी, कोऑपरेशन रहेगा, नॉन इंटरफेरेंस रहेगा और नेशन कोई भी, अ, नेशनल डिफरेंसेस और सोवरेन राइट्स को रिस्पेक्ट किया जाएगा। हर एक ऑर्गेनाइजेशंस में ये टर्म्स तो आपको यूज़ करने ही है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन स्थापित होता है तो उनके ये सब प्रोमिसेस तो होते ही हैं। ठीक, अब जो मैंने अभी आपको बताया कि ASEAN फोरम पूछा जा सकता है कि ASEAN रीजनल फोरम क्या है, तो ASEAN रीजनल फोरम इस्टेब्लिश किया गया 1994 में, और ये क्यों किया गया इस्टेब्लिश, इसमें ऑप्शंस में पूछा जाएगा। तो ये स्थापित किया था coordination of security and foreign policy के लिए, मतलब कि सिक्योरिटी कोऑर्डिनेट कर सके और फॉरेन पॉलिसी। तो कब इस्टेब्लिश किया गया? 1994 में। ASEAN की अगर हम बात करें तो अभी भी एक तरीके से इकोनॉमिक एसोसिएशन है। ASEAN रीजन एज अ होल अगर हम देखें तो यूएस, EU से कंपेयर करें तो बहुत छोटा है जापान से, लेकिन इसकी इकोनॉमी आज की डेट में इन सभी से ज़्यादा इंक्रीज बढ़ती जा रही है, फास्टर होती जा रही है। मतलब ये कह रहे हैं कि अगर एक जगह ASEAN है, ठीक है, और एक जगह क्या है, यूएस, EU, जापान, तो इनके कंपैरिजन में तो ASEAN बहुत छोटा है। बट अगर इकोनॉमी की बात करें ASEAN की, तो इकोनॉमी में इन सब के कंपैरिजन में ASEAN फास्टर ग्रो कर रहा है। ठीक, और यहाँ से समझ में आता है कि इसकी जो ग्रोथ है ये इन्फ्लुएंस करती है रीजन को भी और उसके बाहर के कंट्रीज को भी। मतलब कि ASEAN में 5 से स्टार्ट किया, इन्फ्लुएंस हुए होंगे मेंबर्स, सभी जाके आज की डेट में 10 मेंबर्स हैं। आसपास के और मेंबर्स भी इनसे इन्फ्लुएंस होते हैं, मेंबर कंट्रीज नहीं है लेकिन कंट्रीज इन्फ्लुएंस होती हैं। और इन कंट्रीज के अलावा चाहे अमेरिका हो, EU हो, जापान हो, चाइना हो, ये सभी इन्फ्लुएंस होते हैं ASEAN से। ठीक, अब ASEAN इकोनॉमिक कम्युनिटी के ऑब्जेक्टिव की हम बात करते हैं। अभी हमने सिक्योरिटी कम्युनिटी देखी, तो इकोनॉमिक कम्युनिटी क्या चाहता है? इकोनॉमिक कम्युनिटी चाहते हैं कि एक कॉमन मार्केट हो जाए। मतलब अगर हम इतने पूरे एरिया की बात करें तो कॉमन मार्केट ये चाहते हैं, कॉमन मार्केट, और एक चीज़ और चाहते हैं, ये चाहते हैं production base within ASEAN states, और इस बेसिस पर हम सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर पाएँगे रीजन में। देखो आगे अगर हम देखें तो इकोनॉमिक कम्युनिटी एक चीज़ और चाहती है, वो ये चाहती है कि जो एग्जिस्टिंग ASEAN डिस्प्यूट हैं इन डिस्प्यूट्स को कहीं ना कहीं तक सेटल कर सके और रिजॉल्व कर सके इकोनॉमिक डिस्प्यूट्स को। ठीक, तो सिक्योरिटी कम्युनिटी क्यों बनाई गई, इकोनॉमिक कम्युनिटी क्यों बनाई गई, ये हमने डिस्कस किया। अब ASEAN की अगर हम बात करें तो ASEAN फोकस करता है फ्री ट्रेड एरिया पर। ठीक, अब फ्री ट्रेड एरिया ये क्रिएट करना चाहता है, उसका रीजन ये है ताकि इन्वेस्टमेंट, लेबर, सर्विसेज ये सारी चीजें क्या अच्छे से कर पाए।
अभी क्या होगा, रीजन में फ्री ट्रेड एरिया नहीं है। एक एक कंट्री से दूसरी कंट्री के साथ अगर ट्रेड करना है तो बहुत सारे ट्रेड बैरियर्स होते हैं। तो ASEAN ये चाह रहा है कि इन ट्रेड बैरियर्स को हटा दें, फ्री ट्रेड एरिया हो जाए, ताकि इन्वेस्टमेंट का, लेबर का या सर्विसेज का अच्छे से मूवमेंट हो पाए। अब अगर हम बात करें इस कंडीशन में यूएस और चाइना की, तो यूएस और चाइना ऑलरेडी बहुत जल्दी मतलब एक तरीके से मूव कर चुके हैं एफटीएस में विद ASEAN. मतलब कि सिर्फ रीजन में ही फ्री ट्रेड एरिया नहीं चाह रहा है, अमेरिका चाइना के साथ भी। तो अमेरिका और अगर हम चाइना की बात करें तो ये नेगोशिएट पहले ही कर चुके हैं फ्री ट्रेड एरियाज पर ASEAN के साथ। ठीक, ASEAN की अगर हम बात करें एट लास्ट इन सारी चीज़ों को कंक्लूड करते हुए, तो ASEAN rapidly growing into a very important regional organisation की तरह वर्क कर रहा है। मतलब ASEAN एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे हम ब्रिक्स, सार्क इन सब की भी बात करें, इन सभी चीज़ों में हम देखते हैं ASEAN को कि एक इम्पॉर्टेंट regional organization है जो बहुत जल्दी ग्रो कर रहा है। इसका विजन रहा था 2020 का, विजन 2020 ये डिफाइन करता है कि ASEAN का इंटरनेशनल कम्युनिटी में क्या रोल होगा। मतलब कि अगर हम वर्ल्ड लेवल पर बात करें, ये वर्ल्ड हो गया हमारा, हम south east Asia Asia region की बात कर रहे हैं, तो ये पूरे वर्ल्ड में किस तरीके से वर्क करेगा, ये रोल प्ले करेगा, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ये विजन 2020 में डिसाइड किया गया, डिफाइंड किया गया। यहाँ से जो ASEAN की अभी की पॉलिसी है ये एनकरेज करती है कि नेगोशिएशन करेंगे over conflicts in the region, मतलब कि रीजन में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उन पर भी आराम से नेगोशिएट कर पाएंगे। तो ASEAN ने कैसे कॉन्फ्लिक्ट्स को मीडिएट किया, कैसे रिजॉल्व करने की कोशिश की, तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हमारे पास हैं। जैसे कि कंबोडियन कॉन्फ्लिक्ट जो हुआ था उसमें ASEAN ने मीडिएट किया था, ईस्ट तिमोर क्राइसिस, और ये सारी क्राइसिस पर ASEAN ने मीडिएट किया, रिजॉल्व की बहुत सी चीज़ों को, काफ़ी सारी चीज़ों को। और ASEAN हर साल मीटिंग रखता है ताकि ईस्ट एशियन कॉपरेशन को डिस्कस कर सके। तो इस तरीके से ASEAN ने जो चीज़ों को इस्टेब्लिश किया है, जो प्रोविजंस लेके आए हैं, उनको इम्प्लीमेंट भी ASEAN अच्छे से कर रहा है। देखो, क्योंकि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो या किसी भी चीज़ का सेटअप किया जाए जिसमें कॉपरेशन के साथ वर्क करना है, अगर उसमें हमने प्रोविजंस बनाए हैं तो प्रोविजंस को बनाना ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, प्रोविजंस को इम्प्लीमेंट करना भी ज़रूरी है। और ये चीज़ कहाँ देखी गई ASEAN में, कि ASEAN ने जो प्रोविजंस बनाए उसको इम्प्लीमेंट भी किया। इस वजह से आज की डेट में कई सारे regional organisations में से ASEAN एक ऐसा regional organisation है जो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है और फास्टेस्ट ग्रोइंग है। अगर करंट इकोनॉमिक स्ट्रेंथ की बात करें ASEAN की, तो इसकी इकोनॉमिक रिलीवेंस कैसी है? ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट पार्टनर की तरह। ग्रोइंग एशियन इकोनॉमीज के साथ ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट पार्टनर ASEAN है। अब वो कौन सी इकोनॉमीज हैं? तो जैसे इंडिया है, चाइना है, तो इंडिया और चाइना के साथ जो ASEAN है वो ट्रेडिंग पार्टनर की तरह वर्क करता है, ठीक। तो यहाँ से इसकी एक स्ट्रेंथ दिखती है और इस वजह से इसको एक अट्रैक्टिव प्रपोजिशन मिलता है, ठीक है। कोल्ड वॉर की अगर हम बात करें तो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी थी ये एडिक्वेट अटेंशन नहीं देती है ASEAN पे, बट आज के डेट में ASEAN काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक। और एक चीज़ अगर हम डिस्कस करें, रिसेंट ईयर्स में इंडिया ने कोशिश की है कि जो उस टाइम पर इंडिया ने सोचा था कोल्ड वॉर के टाइम पर कि ये फॉरेन पॉलिसी अच्छी नहीं होगी ASEAN के साथ हर एक चीज़ को अट्रैक्ट करने की, बट अब इंडिया को ऐसा लगता है कि चेंजेस होना चाहिए और इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इंडिया ने कुछ एग्रीमेंट साइन किए हैं ASEAN members के साथ, जैसे कि मलेशिया, सिंगापुर एंड थाईलैंड, ठीक। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से ASEAN members के साथ इंडिया ने एग्रीमेंट साइन किए हैं, तो मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड, ठीक, ये ध्यान रखना। ASEAN इंडिया एफटीए की अगर हम बात करें तो कब आया, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये आया 2010 में। ASEAN की स्ट्रेंथ्स की अगर और हम बात करें तो ये पॉलिसीज़ जो इंटरेक्शन है, कंसल्टेशन है मेंबर स्टेट्स के साथ, डायलॉग पार्टनर्स के साथ, अदर नॉन रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, ये सारी चीज़ें ASEAN की स्ट्रेंथ को और ज़्यादा बढ़ाते हैं और ASEAN को वर्क और अच्छे से करवाते हैं। ASEAN एकमात्र ऐसा रीजनल एसोसिएशन है एशिया में जो पॉलिटिकल फॉरम क्या करता है, प्रोवाइड करता है और ASEAN countries को एक तरीके से फॉरम, पॉलिटिकल फॉरम दे रहा है, प्रोवाइड कर रहा है और मेजर पावर्स यहाँ पर डिस्कस की जाती हैं पॉलिटिकल और सिक्योरिटी कंसर्न से रिलेटेड। हाल ही में देखा गया, ये हम एक समिट देख रहे हैं, ये समिट थी ASEAN इंडिया कॉमेमोरेटिव समिट 2018। तो ये लीडर्स यहाँ पर एक पोस्टल स्टैंप लेकर आते हैं और ASEAN की सिल्वर जुबली को क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं and ASEAN partnership in New Delhi on twenty fifth of January 2010। तो ये इनका एक पोस्टल स्टैम्प्स को हम यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर हम हमारे माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी को भी देख पा रहे हैं। तो ये जो मीटिंग थी ये न्यू दिल्ली में हुई। तो इस तरीके से ऑल ओवर हमको समझ आता है कि ASEAN कैसे वर्क कर रहा है, क्यों वर्क कर रहा है और कैसे इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहा है। भले ही ASEAN यूएस, जापान, EU के कंपैरिजन में बहुत स्मॉलर है, छोटा है, बट कंपैरिजन अगर इकोनॉमी का किया जाए तो ASEAN को हम देखते हैं फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी की तरह, ठीक। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, ASEAN का टॉपिक जो था आज वो कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट session में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, न्यू टॉपिक के साथ और अच्छे से डिस्कस करेंगे। अगर आपको स्टूडेंट्स कोई और डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछ सकते हैं, आपके हर एक डाउट को क्लियर किया जाएगा। और अगर आज का session आपको अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल Step Up Academy को please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू एंड धन्यवाद।